हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर 11 परिमाप और क्षेत्रफल प्रश्नावली 11.3 से क्वेश्चन नंबर 11 और 12 सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 11 देखिए 6 सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट के टुकड़े में से दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त को काट दिया जाता है। शीट के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। तो देखिए, मान लीजिए ये छः सेंटीमीटर भुजा वाला एक वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट है, ठीक है। अब कहा गया है इस वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट में से जो है एक दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त को काट दिया जाता है। मान लीजिए दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त है, ठीक है, तो हमने इस वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट में से ये दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त को काट दिया। तो अब कहा गया शीट के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए, जब मैं इस वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट में से इस दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त को काट देती हूँ तो शीट का शेष भाग कौन सा बचा? ये ये सारा जो है शीट का शेष भाग बचा है। तो अब हमें इस शेष भाग का क्षेत्रफल निकालना है, क्या आएगा, तो कैसे निकालेंगे? हम क्या करेंगे, इस वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट के क्षेत्रफल में से माइनस कर देंगे इस वृत्त का क्षेत्रफल, तो शीट के शेष भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो सबसे पहले हम इस वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो अब हम वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट का क्षेत्रफल निकाल रहे हैं। तो देखिए, एल्यूमिनियम शीट कैसी है? वर्गाकार, यानी वर्ग के आकार की। और वर्ग का क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या है? भुजा गुणा भुजा। और वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट की भुजा क्या दी गई है? छः सेंटीमीटर। तो भुजा गुणा भुजा यानी छः सेंटीमीटर गुणा छः सेंटीमीटर। तो देखिए, छः को छः से गुणा करेंगे क्या आएगा? छत्तीस, और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर से गुणा करेंगे आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। तो वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट का क्षेत्रफल क्या है? छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो देखिए, वृत्त की त्रिज्या दी गई है दो सेंटीमीटर और वृत्त का क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए, वृत्त का क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या है? पाई आर स्क्वायर. पाई का मान हमने क्या लेना है? तीन दशमलव एक चार। तो तीन दशमलव एक चार गुणा आर स्क्वायर का मतलब है कि आर दो बार गुणा हो रहा है, आर यानी त्रिज्या, और त्रिज्या क्या दी गई है? दो, तो यानी दो दो बार गुणा हो रहा है, दो गुणा दो। अब इन्हें गुणा करना तो देखिए दो को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा? दो दूनी चार, ठीक है। अब थोड़े समय के लिए दशमलव भूल जाइए तो ये क्या है? तीन सौ चौदह। तो तीन सौ चौदह को चार से गुणा करेंगे तो गुणा करने पर क्या आएगा? एक हज़ार दो सौ छप्पन आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पीछे से कितने अंकों के बाद दशमलव है? एक दो, दो अंकों के बाद दशमलव है, तो यहाँ भी पीछे की तरफ से दो अंकों के बाद दशमलव आ जाएगा। तो एक दो, दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव आ गया, तो एक, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या है? बारह दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अब हमें क्या निकालना है? हमें शीट के शेष भाग का क्षेत्रफल निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट के क्षेत्रफल में से माइनस कर देंगे वृत्त का क्षेत्रफल। तो वर्गाकार एल्यूमिनियम शीट का क्षेत्रफल क्या है? छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, माइनस वृत्त का क्षेत्रफल क्या है? बारह दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर स्क्वायर।
तो देखिए छत्तीस में से हमें माइनस करना है बारह दशमलव पाँच है तो मैंने लिखा छत्तीस। अब यहाँ देखिए दशमलव के बाद जो है दो अंक है तो मैं छत्तीस में भी दशमलव लगा के दो ज़ीरो लिख लूँगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ दशमलव के बाद दो अंक थे तो मैंने यहाँ दशमलव लगा के दो ज़ीरो लिख ली। अब दशमलव के नीचे दशमलव दशमलव से पहले क्या है बारह और दशमलव के बाद क्या है पाँच छः। तो अब इन्हें माइनस कर लीजिए, देखिए अब माइनस करना है, देखिए जीरो में से छः माइनस नहीं होता, ठीक है, हम सात वाले से उधार लेंगे, पर यहाँ तो जीरो है, ये इसे उधार नहीं दे सकता तो छः से उधार लेंगे, तो देखिए छः इसे उधार देगा, यहाँ दस बन जाएगा और यहाँ पाँच रह जाएगा, फिर ये इसे उधार देगा, यहाँ दस बन जाएगा, यहाँ नौ रह जाएगा, दस में से छः माइनस करेंगे चार, नौ में से पाँच माइनस करा चार, फिर दशमलव के नीचे दशमलव, अब इसने इसे उधार दे दिया था तो यहाँ पाँच रह गया, पाँच में से दो माइनस करें तीन, तीन में से एक माइनस करेंगे दो, तो क्या आया तेईस दशमलव चार चार। तो शीट के शेष भाग का क्षेत्रफल क्या है तेईस दशमलव चार चार सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, एक वृत्त की परिधि इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या और क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लीजिए। तो हमें क्या दिया गया है, हमें वृत्त की परिधि इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर दी गई है। तो देखिए जो दिया गया है पहले उसे लिख लेंगे, वृत्त की परिधि बराबर इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर दी गई है। अब देखिए वृत्त की परिधि का फॉर्मूला क्या है, दो पाई आर बराबर इकतीस दशमलव चार हमने ऐसे लिखा, फिर दो गुणा पाई का मान क्या लेना है तीन दशमलव एक चार, तो तीन दशमलव एक चार गुणा आर, आर यानी त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या हमें नहीं पता तो आर ऐसे ही लिख लेंगे, फिर बराबर इकतीस दशमलव चार। अब देखिए आर का मान निकालना है तो आर को हम यहीं रहने देंगे और बाकी सबको हम बराबर के इस तरफ ले जाएंगे। तो देखिए आर हमने यहीं रहने दिया, अब इन सबको बराबर के इस तरफ ले जाएंगे। तो देखिए दो जो है गुणा में है, जब हम इसे बराबर के इस तरफ लाएंगे तो ये बटे में आ जाएगा, तो इकतीस दशमलव चार बटे में दो। अब देखिए तीन दशमलव एक चार ये भी गुणा में, जब हम इसे बराबर के इस तरफ लाएंगे तो ये बटे में आ जाएगा, तो बटे में क्या आएगा तीन दशमलव एक चार। अब देखिए हम यहाँ दशमलव हटाएंगे, इकतीस दशमलव चार है ना, इसका दशमलव हटाएंगे तो देखिए यहाँ पीछे से एक अंक के बाद दशमलव है, तो यानी इसके बटे में क्या आएगा दस, तो तीन सौ चौदह, ठीक है, बटे में क्या आ जाएगा दस, फिर गुणा दो। अब देखिए इसका दशमलव हटाएंगे तो क्या आएगा सौ, देखिए दो अंकों के बाद दशमलव है ना तो सौ आएगा, तो जो सौ आएगा उसे हम ऊपर लिखेंगे, तो दो गुणा तीन सौ चौदह और इसका दशमलव हटा के जो सौ आएगा उसे हम यहाँ ऊपर लिख रहे हैं। कि अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गई, दो और दस ये दोनों दो से कटते हैं, दो एकम दो, दो पंचे दस, और तीन सौ चौदह तीन सौ चौदह तीन सौ चौदह से कट जाएंगे, तीन सौ चौदह एकम तीन सौ चौदह, तीन सौ चौदह एकम चौदह, तो क्या आया पाँच।
तो वृत्त की त्रिज्या क्या आई? पाँच सेंटीमीटर। अब देखिए, अब वृत्त का क्षेत्रफल निकालना है। वृत्त का क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या है? पाई आर स्क्वायर. पाई का मान क्या दिया गया है? तीन दशमलव एक चार गुणा आर स्क्वायर यानी आर दो बार गुणा और आर क्या है? त्रिज्या। त्रिज्या यानी पाँच दी गई है, ठीक है। तो आर को दो बार गुणा करेंगे यानी पाँच को दो बार गुणा करेंगे तो पाँच गुणा पाँच। अब दशमलव को भूल जाइए, तीन सौ चौदह है, ये पाँच और पाँच, पाँच को पाँच से गुणा करेंगे क्या आएगा? पच्चीस, और तीन सौ चौदह को पच्चीस से गुणा करेंगे तो गुणा करने पर आएगा सात हज़ार आठ सौ पचास। अब यहाँ देखिए पीछे से दो अंकों के बाद दशमलव है, एक दो, तो यहाँ पे पीछे की तरफ से दो अंकों के बाद दशमलव आ जाएगा, तो एक दो, दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव आ गया, तो क्या है अठहत्तर दशमलव पाँच जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या है? अठहत्तर दशमलव पाँच जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमें इसमें वृत्त की त्रिज्या और वृत्त का क्षेत्रफल निकालना था, तो वो हमने निकाल लिया। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.